पुलिस ने ऐसे गिरोह का भंडा फोड किया है जो रास्तों पर चलते हुए लोगों को लूट लिया करते थे इन लोगों के 32 चीटिंग और 8 स्नेचिंग का मामला सामने आया है इसका खुलासा ठाने पुलिस ने पत्रकार परिशत करके दी पुलिस ने बताया कि ये लोग इतने सातिर हैं कि लोगों को रास्ता बताने या फिर बैंक की जानकारी देने के बहाने से लोगों का पर्स या फिर सोने चांदी लूट लिया करते थे पुलिस ने इस मामले में 13 आरोपियों को गिरफतार किया है जिसमें से 6 आरोपियों को 14 तारिक तक पुलिस रिमांड पर भेद दिया गया है या फिर उनके जो डुएलरी निकालने का प्रकार था ऐसे तकरिवन 40 एकस जिसमें 32 केस और ये पुलिस बताऊने के और उसके बाद आठ केस शनेचिंग के पुलिस ने लिक टेक्ट किया है इसके अन्दर 13 आरोपियों को पुलिस ने रिस्ट किया है इसके अरोपियों आभी 12 तारिक पुलिस रिमांड पर इसके अंदर जो 40 केस डिटेक्ट हुए है, इसके अंदर कैस और ज्वेल्डी है, तकरीवन 20 लाग का मुद्देवाल पूलिस ने भी तक इसके अंदर डिटेक्ट किया है। की मौनिंग वोक जो जो प्रफिश्प आते हैं, प्रफिश करना पूस को आ हुए हुए उनको टार्गेट करना है। करना देना इनका पूस कई इससे और जानकार बनके नातवा इक ननका जानकार पनके लगए उसके भूल करना है। में अरॉपी इसमें पूए चीजें आईगी कोई पूदिचरानी में एक इसमें जो जो बताउनी में कई वार ये यह वेरिजन देते हैं उसमें गया है तुम ज़रूर इसका इंवेस्टिगेस्टेन करें मैं आपको बताएं सेनेर सिटिजन या फिर जो बैंक में जो इनोशेंट लोग करने जाते हैं इसमें 20 लाक से ज्यादा का मुदेवाल हमें मिला है इसमें 30,000 रुपे कैस है और बाकी स्टरोय जिवेल्टी है और इसमें ज्यादा रेगुलर काम दंदा करने वाले लोग नहीं है यह इसके अंदर पैट्रोलिंग का भी फाइदा मिला है कुछ हमें जो विक्टिम थे उन से भी हमने डिटेल में बात किया है इसके साथ साथ हमारी जो डिटेक्शन स्किल्स है उनका भी हमने इस्टेवाल किया है इन्हों ने ठाने सीटी में पड़ाई पुलिस को इस गि रूपी को पकड़ लिया जब पुलिस ने सकती से पूश्टाश की तो इसने अपने सभी साथियों का नाम बता दिया जिसके बाद एक एक कर पुलिस ने तेरा आरूपियों को गिरफतार किया पुलिस ने इनके पास से 20 लाक का सोना और 30 हजार रूपे बरामत किये हैं वही अब पुलिस के गिरफत में हैं तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए परहा टाइम्स